Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएंगे होममेड बटर, जो हम सिर्फ 10 से 12 दिनों की मलाई का यूज़ करके एक किलो की क्वांटिटी में बना सकते हैं। बिल्कुल बाज़ार जैसा स्वाद और वही कलर में आसानी से हम प्योर बटर घर पे बना सकते हैं, वो भी सिर्फ तीन ही चीज़ों का यूज़ करके। तो चलिए होममेड बटर बनाने की रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा डिब्बा भर के मलाई ले ली है। ये 12 से 13 दिनों की मलाई है। आपके घर पे दूध कितनी क्वांटिटी में आता है उस पर ये डिपेंड करता है कि मलाई कितने दिनों में जमा होगी। मलाई के डिब्बों को मैंने आधे घंटे पहले फ्रीजर से बाहर निकाल दिया था और जब ये इस तरह थोड़ी सॉफ्ट हो जाए तभी हम इसे बीट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पतीली में दूध है, उस पर मलाई जमी हुई है। उसे निकाल कर हमें एयरटाइट डिब्बे में भर के फ्रीजर में स्टोर करते रहना है। ये तीन अमूल गोल्ड दूध की मलाई है और ये सारी जो डिब्बे वाली मलाई है वो भी अमूल गोल्ड दूध की ही है। जो फुल फैट दूध आता है मलाई वाला, उसी में से मलाई बनेगी। अगले दिन मैंने डेढ़ लीटर दूध गर्म करके रूम टेम्परेचर पे आने के बाद फ्रिज में रख दिया था। तो आज दूसरे दिन इस तरह मलाई जम चुकी है। तो इसी तरह हमें 10 से 12 दिनों तक मलाई इकट्ठे करते रहना है। अब यहाँ पे मैंने एक वेट स्केल ले लिया है, उसे हम सबसे पहले तो ऑन कर लेंगे और इस पर एक बड़ा बर्तन रखेंगे और जो बर्तन का वेट आता है उसे हमें माइनस कर लेना है। अब जो हमने मलाई इकट्ठा की है उसे हम नाप कर देख लेंगे कि ये कितने ग्राम मलाई है और बाद में इतनी मलाई में से कितना बटर बनता है वो भी हम देख लेंगे। यहाँ पे वीडियो भले ही चाहे थोड़ा लंबा हो जाए, लेकिन मैं यहाँ पे कोई भी कट नहीं करूँगी। आपके सामने ही मैं वज़न करके बताऊँगी कि कितना ग्राम मलाई है। अभी मेरी बेटी छोटी है तो दूध हम थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ले आते हैं, तो 10-12 दिनों में ही मलाई जमा हो जाती है। अगर आपके घर पे दूध कम आता हो तो मलाई इकट्ठा होने में 15-20 दिन भी लग सकते हैं, लेकिन उसमें भी कोई बात नहीं है। आपको इसे बस फ्रीजर में रखते रहना है तो वह उसमें से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी, बिल्कुल वैसे की वैसे ही आपकी मलाई रहेगी। और फिर उसमें से जो बटर या घी बनेगा उसमें से भी बिल्कुल स्मेल नहीं आएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा डिब्बा मलाई का मैंने बर्तन में निकाल लिया है। जो ये थोड़ा बहुत बचा हुआ है उसे भी मैं निकाल दूँगी। डेढ़ किलो के आसपास हमारी जो मलाई है वो होगी। तो ये देखिए, ये डेढ़ किलो हुई है। अब इस मलाई में हम पौना चम्मच नमक डालेंगे और दो से तीन चुटकी जितना हमें हल्दी पाउडर डालना है ताकि इसका जो कलर है वो बिल्कुल बाज़ार के बटर जैसा ही आए और इस हल्दी का बिल्कुल भी इसमें टेस्ट नहीं आएगा। अब बटर में हम एक कप यानी कि 200 सौ जितना ठंडा पानी डालेंगे। ध्यान रहे ठंडा पानी ही डालना है और मलाई भी हमारी ठंडी ही है। ठंडा पानी डालेंगे तो मलाई में से मक्खन बहुत जल्दी निकल आएगा। इसे हमें अब एक इलेक्ट्रिक हैंड बीटर की मदद से फेंट लेना है। सिर्फ पाँच मिनट फेंटेंगे और मलाई में से मक्खन अलग हो जाएगा। स्पीड जो है वो यहाँ पे मैंने दो पे रखी है क्योंकि पाँच की स्पीड पे यानी कि हाई स्पीड पे इसे फेंटेंगे तो मशीन इतना फास्ट चलेगा कि मक्खन उड़ के आपके कपड़े पर और प्लेटफॉर्म पे उड़ेगा और सब गंदा कर देगा। तो दो की स्पीड पे ही मशीन चलाना है।
और दो मिनट फेंटने के बाद आपको लगेगा कि मक्खन बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया है, थोड़ा सा और पानी आपको डालने की ज़रूरत लगेगी, लेकिन ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। बस आपको फेंटते जाना है तो धीरे धीरे करके इसका पानी अलग होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने पाँच मिनट मक्खन को दो की स्पीड पे फेंटा है और आप देख सकते हैं कि मक्खन में से सारा पानी अलग हो गया है। ये देखिए सारा पानी अलग हो गया है। ये हमारा बटर बन चुका है। आगे भी इसकी थोड़ी प्रोसेस है, वो भी मैं आपको बताती हूँ। पहले हम मशीन की जो ब्लेड है उसे निकाल कर उसके ऊपर जो बटर लगा हुआ है उसे चम्मच की मदद से निकाल लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक बाउल में ठंडा पानी ले लिया है। अगर बर्फ़ के टुकड़े हो तो आप वो भी डाल सकते हैं। और अब दो हाथों के बीच बटर को दबाकर हमें सारा पानी निचोड़कर ठंडे पानी में उसे ऐड करते जाना है। हाथों को आपको डेटोल या फिर किसी अच्छे हैंड वॉश से पहले क्लीन कर लेना है, क्योंकि ये प्रोसेस हमें हाथों से ही करनी पड़ती है। बटर में बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। और इस तरह ठंडे पानी में बटर धो लेने से बटर या घी आप जो भी बनाएँगे उसमें से बिल्कुल भी गंदी स्मेल नहीं आएगी। सारा बटर हाथों से निचोड़ लेने के बाद ये जो छाछ बची हुई है उसे आपको फेंक देना है, क्योंकि ये टेस्ट में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। और जो बटर है उसे हम पाँच मिनट ठंडे पानी में ही रहने देंगे। पाँच मिनट ठंडे पानी में रहने देने के बाद मैंने इसका सारा पानी निचोड़ लिया है, लेकिन अभी भी इसमें एक आध दो चम्मच पानी होगा, उसे भी हम निचोड़ लेंगे। तो यहाँ पे मैंने फिर से एक वेट स्केल ऑन करके उसके ऊपर एक बर्तन रख दिया है और बर्तन का वेट मैंने माइनस कर लिया है। जो बटर हमने निकाला है उसे अब हम मेजर करके देख लेंगे कि वो कितने ग्राम होता है। तो अच्छे से हमें दबा दबा कर बटर को बाउल में रखते जाना है ताकि जो एक आध दो चम्मच पानी रह गया होगा वो भी निकल जाए। फिर से मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ कि मैं यहाँ पे कोई भी कैमरा कट नहीं कर रही हूँ, जो भी है आपके सामने ही दिखा रही हूँ ताकि आपको पता चल सके कि डेढ़ किलो मलाई में से कितना बटर बनता है। इस तरह से बटर बनाकर आप फ्रीज़र में तीन से चार महीने तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल वैसा का वैसा ही रहेगा। और अगर आपको अनसॉल्टेड बटर बनाना है तो आप नमक जो है उसे स्किप कर सकते हैं। इस बटर में से आप घी भी बना सकते हैं और घी कैसे बनाना है वो मैंने पहले ही चैनल पे बताया हुआ है। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक दे दूंगी ताकि आप देख सकें। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं कि दो चम्मच जितना पानी निकला है। अच्छे से इसे हमें दबाना है ताकि जो पानी है वो बिल्कुल भी बटर में ना रहे, वरना वही पानी आपके बटर की शेल्फ लाइफ कम कर देगा और उसमें से गंदी स्मेल भी आने लगेगी। तो यहाँ पे सारा बटर मैंने बाउल में ऐड कर दिया है और एक किलो सत्तर ग्राम के आसपास बटर निकला है। अब बटर को सेट करने के लिए यहाँ पे मैंने एक एयर टाइट प्लास्टिक कंटेनर ले लिया है। उस पर हम क्लीन रैप लगा देंगे ताकि बटर जो है वो जमने के बाद आसानी से बाहर निकल आए। अच्छे से क्लीन रैप को डिब्बे के अंदर सेट कर लेंगे।
और अब जो बटर हमने बनाया था उसे हम एक फ्लैट स्पैचुला की मदद से डिब्बे में ऐड कर देंगे और एकदम अच्छे से एक समान हमें इवनली इसे फैला देना है ताकि बटर जब अनमोल्ड हो तो बिल्कुल स्क्वायर पीसेस में ही जैसे हम मार्केट से रेडीमेड बटर लाते हैं वैसा ही निकले। अगर आप क्लीन रैप नहीं लगाएँगे तो बटर जो है वो डिब्बे में ही जम जाएगा, बाहर ही निकलने, निकल नहीं पाएगा। तो क्लीन रैप या फिर एल्यूमिनियम फॉइल आप ज़रूर लगाएँ। अगर बटर पेपर हो तो आप वो भी लगा सकते हैं। तो अच्छे से बटर को फैला लेने के बाद हम इसे दो घंटे के लिए फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख देंगे। थोड़ा सा बटर डिब्बे में भरने के बाद बच गया है तो उसे मैं घी बनाने के लिए मैंने गैस पे रख दिया है क्योंकि मुझे ज़्यादा बटर की ज़रूरत नहीं है तो बाकी का मैं घी बना लूँगी। घी बनाने की रेसिपी मैंने पहले ही चैनल पे बताई हुई है। दो घंटे के बाद हमारा बटर अच्छे से सेट हो गया है तो अब हम इसे अनमोल्ड कर लेंगे। एक प्लेट को हमें डिब्बे के ऊपर रख के डिब्बे के साथ ही हमें प्लेट को उल्टा कर देना है तो आसानी से हमारा बटर बाहर निकल जाएगा। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा बना है। क्लीन रैप को हम हटा देंगे। फ्रेंड्स, आप भी इस तरह होममेड बटर ज़रूर बनाइएगा। मार्केट की कंपेयर में ये काफ़ी प्योर और सस्ता भी पड़ता है। अगर आपको आज का ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएँ ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye.